हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics Ncert में आपका चैप्टर 6 चल रहा है, जिसमें आज आप लोग सीखेंगे दो समतल वृत्ताकार कुंडली के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक। यानी हमारे पास दो कुंडली है, उनके बीच अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक कितना होता है, अन्योन्य प्रेरकत्व कितना निकल कर आता है। सबसे पहले आप लोगों को थोड़ा सा कुंडली बनाना है। जैसे मैं मान लीजिए दो कुंडली बना रहा हूँ, एक मेरा ये कुंडली हो गया, ठीक है, और दूसरी कुंडली यहाँ पर है, ठीक है। कुंडली आप लोग बनाइएगा, दो कुंडली है बच्चों। इस कुंडली में हम किसी बाह्य माध्यम से धारा बहाते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक बाह्य स्रोत है जिससे धारा बहाएंगे, कुंजी लगा दिए, ठीक है, और इसमें हम एक धारा नियंत्रक भी लगा सकते हैं। तो इसमें धारा बहाएंगे तो पास स्थित जो दूसरा कुंडली है ना, इसके समीप एक दूसरा कुंडली है, इसमें प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। क्या उत्पन्न होती है बच्चों? प्रेरित धारा। और इस प्रेरित धारा के उत्पन्न होने की घटना को हम बोलते हैं अन्योन्य प्रेरण। फिर से समझिएगा ये कैसे होता है, ये कैसे संभव हो सकता है। क्या संभव है? बिल्कुल है। हमने कहा इसमें धारा बहाया, इसमें धारा जैसे ही बहाया तो इसके कारण भैया, इस धारा के कारण एक चुंबकीय क्षेत्र जनरेट होता है। सबको पता है कि यदि किसी कुंडली में धारा बहा दी जाए, किसी कुंडली में धारा बहा दी जाए बच्चों, तो इस धारा के कारण इसके चारों चुंबकीय क्षेत्र जनरेट होगा और इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण इसमें चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा और जैसे इसमें चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, इसमें एक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। यह परिघटना जो है आपका अन्योन्य प्रेरण कहलाता है, ठीक। यानी एक कुंडली में हमने धारा बहाया, उसके प्रभाव से दूसरे कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न होना या प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होना आपका कहलाता है अन्योन्य प्रेरण की घटना। अब अन्योन्य प्रेरकत्व तो कैसे निकलता है? चूंकि हमने ये बताया कि इसमें जब धारा बहाया, मान के चलते हैं इसमें आई धारा बहाया, ठीक है, अब इस आई धारा बहाने के कारण इसमें चुंबकीय फ्लक्स में, दूसरे कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, तो फाई टू चुंबकीय फ्लक्स, यदि कुल चुंबकीय फ्लक्स की बात करें तो मान लीजिए एन टू फाई टू करेंगे, क्योंकि फेरों की संख्या पर भी डिपेंड करेगा ना, क्योंकि एकांक फेरे पर मतलब इकाई फेरे पर मान लीजिए फाई टू है, एन फेरे हैं तो एन टू फाई टू हो जाएगा। ये चीज तो माइंड में फीड होगा कि नहीं होगा आपको, थोड़ा समझिएगा भाई। इसमें हमने धारा बहाया, इसके कारण मान लीजिए इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र कुछ भी हो सकता है, और उस चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होगा। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन अर्थात चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा। तो ये जो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन है वो किसके कारण हुआ बच्चों? इस प्रवाहित धारा के कारण। सीधा आप मतलब एक फैक्ट समझने की कोशिश करें कि हम किसी कुंडली में धारा बहाते हैं, इस कुंडली में धारा बहाने के कारण इस कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा। तो ये चीज आप लोगों ने पढ़ा है कि किसी भी हमारे पास कुंडली में यदि धारा बहाए तो उसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र मुनि बटा दो आर, जैसे मुनि हम म्यू जीरो, ये नहीं चल रहा भाई, चलो म्यू नॉट या म्यू ज़ीरो, फेरों की संख्या यदि एन है तो एन, भाई पहला हमारा कुंडली है और धारा कितना बहाया आई बटा दो आर मतलब टू आर वन, यानी त्रिज्या कितनी है इस पर डिपेंड करता है। यानी किसी भी कुंडली में हम वृत्ताकार कुंडली है उस पर हमने धारा बहा दिया जाए, है ना, तो धारा बहाया तो उसके कारण चुंबकीय क्षेत्र जनरेट हुआ और वो जो चुंबकीय क्षेत्र हुआ बच्चों ये बी बराबर म्यू ज़ीरो एन आई बटा टू आर, मुनि बटा द्वार, ये ट्रिक होता है, मुनि बटा द्वार। अब इसी चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हुआ, तो कुल मिलाकर के जैसे ही हमने धारा बहाया, धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र जनरेट हुआ और इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण द्वितीय कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हुआ। यानी इससे निष्कर्ष ये निकला कि जो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर है एन टू फाई टू, वो प्रवाहित धारा के समानुपाती है प्राथमिक कुंडली की। जैसे समानुपाती हटाते हैं तो एक नियतांक लग जाता है, तो एम नियतांक लग गया। तो जब हम अन्योन्य प्रेरकत्व एम की बात करते हैं, इसका फार्मूला एन टू फाई टू बटा आई, मतलब आई धारा के कारण जो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हुआ वही आपका अन्योन्य प्रेरकत्व होता है। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं एक हमारा P है और एक हमारा Q है। माना P और Q दो वृत्ताकार कुंडली है जो समाक्ष है, मतलब एक ही अक्ष पर स्थित है। प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या N1 रहेगी बच्चों और इसमें फेरों की संख्या N2 है। इसकी त्रिज्या R1 है, इसकी त्रिज्या R2 है। ठीक है, समझने की कोशिश करेंगे, ये डायग्राम भी बना हुआ है कि माना P और Q दो वृत्ताकार कुंडली हैं जो कि समाक्षीय है, एक ही अक्ष पर स्थित हैं। ठीक है, और बच्चों इसमें यदि फेरों की संख्या बोली जाए प्राथमिक कुंडली में तो आपका एन वन होगा और त्रिज्या आर वन है। यदि द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या यदि आपसे कहा जाए तो द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या क्या होगी बच्चों, फेरों की संख्या एन टू और त्रिज्या आर टू। ये चीज आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग कंफ्यूज मत होना। जैसे यहाँ पर देखिए प्राथमिक कुंडली पी में फेरों की संख्या एन वन तथा त्रिज्या आर वन है। ठीक है, इसी प्रकार से द्वितीय कुंडली में यहाँ पर मैं लिख देता हूँ द्वितीय कुंडली, द्वितीय कुंडली क्यू में एन टू फेरे व त्रिज्या आर टू है। तो कंफ्यूज नहीं होंगे आप लोग। अब जैसा कि अभी आपको इसके पहले मैंने समझाया कि जैसे ही प्राथमिक कुंडली में धारा बहाते हैं, मतलब इसमें धारा बहाएँगे तो इस धारा के कारण एक चुंबकीय क्षेत्र जनरेट होगा। ठीक है, वो चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा, वो चुंबकीय क्षेत्र निकल कर आएगा बी बराबर क्या हो जाएगा म्यू नॉट, फेरों की संख्या कितना माना हमने एन वन और धारा कितना आई बटा two R one, R one क्या है त्रिज्या है। तो ये चीज निकल कर आया कि जब हम प्राथमिक कुंडली में धारा बहाते हैं तो उसके कारण उसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना आएगा मुनि बटा द्वार।
स्टेप बाय स्टेप, अभी कुछ था ही नहीं। हमारे पास दो कुंडली हैं, पी और क्यू दो समतल वृत्ताकार कुंडली हैं जो एक ही अक्ष पर हैं। इसमें फेरों की संख्या एन वन, इसमें फेरों की संख्या एन टू, इसमें इसकी त्रिज्या पी की त्रिज्या आर वन तथा क्यू की त्रिज्या आर टू। जब हम प्राथमिक कुंडली में धारा बहाते हैं तो उसके केंद्र पर एक चुंबकीय क्षेत्र जनरेट हो जाता है और वो जो चुंबकीय क्षेत्र निकल कर आया उसको मैंने आपको बताया कि जो चुंबकीय क्षेत्र निकल कर आया वो कितना था, वो चुंबकीय क्षेत्र था, फिर से बताता हूँ, मुनि बटा दो R mu zero N one I बटा टू आर वन। ये हमारे पास क्या आया है बच्चों, इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र। अच्छा, आपको एक चीज मैंने समझाया कि मुझे अन्योन्य प्रेरकत्व निकालना है, इसका फार्मूला मैंने निकाला एन टू फाइव टू बटा आपका आई धारा, तो फाइव टू का मान निकालना है। तो जो इस पर चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा, ये चुंबकीय फ्लक्स किसके कारण है, फाइव टू की बात करूं चाहे फाइव बी की बात करूं, यानी इसमें जो आपका चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हो किसके कारण है बताओ जरा। पहले ये हमारा चुंबकीय क्षेत्र इसके कारण और इसका कितना क्षेत्रफल है। चुंबकीय फ्लक्स का मान दो चीजों पर डिपेंड करता है, चुंबकीय फ्लक्स का मान दो चीजों पर डिपेंड करता है कि किस चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न हुआ है और किस क्षेत्रफल से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जा रही हैं, तो इस पर डिपेंड करता है, ध्यान रखिएगा। चुंबकीय फ्लक्स कहीं भी चुंबकीय फ्लक्स फार्मूला ही होता है, लेकिन मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि, कि कहीं भी यदि चुंबकीय फ्लक्स की बात की जाएगी तो चुंबकीय फ्लक्स दो चीजों पर डिपेंड करेगा बच्चों। एक तो किस चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न हो रहा है, भाई चुंबकीय फ्लक्स है क्या, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या, किसी भी कुंडली से कितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखा रेखाएं जा रही हैं, तो वो क्षेत्रफल पर डिपेंड करेगा ना कि कितने क्षेत्रफल से होकर जा रहा है। पता इस कुंडली के मान लीजिए एक ही सिरे से होकर जाए, पूरे से होकर जाए, मतलब एक भाग से होकर जाए, एक फेरे से जाए, तो मैं मान के चलता हूँ ए क्षेत्रफल से जाता है। तो जब मैं यहाँ पे बी का मान रखूंगा तो फाइव बी निकल कर आएगा मुनि, और यहाँ पर त्रिज्या आर वन कर सकते हैं, इंटू ए हो जाएगा। ये मेरा फाइव बी निकल कर आ चुका है, ये फाइव बी है बच्चों। फाइव बी का मतलब क्या है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन जो हो रहा है ना द्वितीय कुंडली में, वो चीज हम फाइव टू भी लिख सकते थे, परेशान नहीं होना। अब मैं आपसे कहूं भाई कि अन्योन्य प्रेरकत्व क्या है, अन्योन्य प्रेरकत्व एम बराबर द्वितीय कुंडली में कितना चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है फाइव बी, लेकिन फेरे कितने हैं एन टू, और ये किस धारा के कारण, आई के कारण। ये मैंने स्टार्टिंग में ये फार्मूला निकाल कर आपको समझा दिया था। बस फाइव बी के वैल्यू पुट कर दो, जब फाइव बी की वैल्यू पुट करेंगे तो देखिएगा कितना आएगा, एन टू बटा आई रहने दीजिए, फाइव बी का मान हो जाएगा mu naught N one I बटा two R one into A. I से आई कट रहा है क्या, आई से आई कट गया तो कितना बचा बच्चों, mu naught N one I है, यहाँ पर आपका एन टू हो गया और यह बचा two R one into A. ये आपके अन्योन्य प्रेरकत्व का सूत्र निकल कर आया दो समतल वृत्ताकार कुंडली के बीच। अभी यहाँ तक कहानी खत्म नहीं हुई है, हम ए का मान रखेंगे। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो जब इसका ए का मान रख देंगे तो कितना आ जाएगा, mu naught N one N two बटा टू आर वन इंटू दूसरे कुंडली की बात की जा रही तो आर टू स्क्वायर हो जाएगा। तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं बच्चों, यहाँ तक फिलहाल समझ में आ गया होगा उम्मीद करता हूँ। तो अब लिखने की कोशिश करेंगे क्योंकि नोट्स बनाते होंगे आप लोग। मैंने कहा जैसे ही धारा बहाया तो उसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, और इसी चुंबकीय क्षेत्र के कारण दूसरे कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स फाई भी कितना होगा, तो दो चीजों पर डिपेंड करेगा, एक तो पहले कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र और दूसरे कुंडली का क्षेत्रफल कितना है। अब यहाँ पर बी का मान रखता हूँ, mu zero N one I बटा टू आर वन, ये आपके वृत्त का क्षेत्रफल है, वृत्त का क्षेत्रफल है, यही तो होता है वृत्त का क्षेत्रफल। इसके बाद चूंकि एम का मान कैसे निकलता है, आपके पास कितना चुंबकीय फ्लक्स है और किसके कारण उत्पन्न हुआ, धारा के कारण। अब यहाँ पर फाई बी का मान रख दो, जैसे मान लीजिए फाई बी का मान रखो, यहाँ पर पूरा फाई बी का मान रख दिए, वही चीज़ है, ध्यान रखिएगा, फाई बी का पूरा मान रखें बट एम आई है, वही चीज़ है, आप परेशान मत होना। तो आई से आई क्या हो जाएगा, कट जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे आपको समझाया था ना, फाई बी का मान रखा था, फाई बी का मान ही, तो आई से आई कट गया, तो वही चीज़ मिला हमारे पास, mu zero N one N two बटा two R one. Pi R square क्या है, पाई आर स्क्वायर है क्या, वृत्त का क्षेत्रफल है, समतल वृत्ताकार है, द्वितीय कुंडली की त्रिज्या आर टू है। अब एक चीज ये बताया गया कि मान लीजिए कहीं ना कहीं जो कुंडली बनाई जाती है वो किसी ना किसी क्रोड के सहारे बनाई जाती है, मतलब उसके बीच में कोई ना कोई क्रोड होगा। हम मान के चलते हैं वो क्रोड हमारे पास नरम लोहे का क्रोड, जिसकी भी कुछ ना कुछ चुंबकशीलता है, तो भाई उसकी भी यदि चुंबकशीलता है तो फिर अन्योन्य प्रेरकत्व का मान बढ़ जाएगा, तो उसका हम गुणा कर देंगे। तो ये हमने गुणा कर दिया, और म्यू नॉट और म्यू आर ये म्यू के बराबर होता है, तो म्यू आर और म्यू नॉट की जगह म्यू रख दिया, बस आंसर यही है, इसके अलावा कुछ करना ही नहीं है। थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। ये हमारे पास वैल्यू फाइंड हो गया था, ये चीज़ हमने आपको प्रूव करके दिखाया। लेकिन बच्चों ये मैंने कहा कि यदि मान लीजिए कोई हमारे पास कुंडली है, वो किसी न किसी एक पदार्थ के चारों लपेट कर बनाई जाती है, तो उसकी भी कुछ ना कुछ चुंबकशीलता होगी, तो उसकी चुंबकशीलता के कारण अन्योन्य प्रेरकत्व का मान बढ़ेगा, तो उसका मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो म्यू नॉट और म्यू आर इन दोनों का मल्टीप्लाई बच्चों म्यू के बराबर है, तो एम बराबर mu N one N two बटा two R one into pi R two, ये आपके पास आ गया अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक। उम्मीद करता हूं बच्चों समझ गए होंगे आप लोग, और बस आप लोगों से बस यही गुजारिश है कि बेहतर से बेहतर तैयारी करते चलें। हम आप लोगों के लिए निरंतर मेहनत कर रहे हैं, बस आप थोड़ा सा मेहनत करते चलें, निरंतर आपके लिए सपोर्ट करते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।